हेलो बच्चा लोग, वेलकम बैक टू आपका अपना चैनल SHAPERS EDUCATION. मैं आपका दोस्त, आपका मेंटोर, आपका बड़ा भाई CA Mohit Taparia. और हमने पिछली बार एक अच्छा शानदार वीडियो बनाया था, ये उसका कंटिन्यूड वर्जन है। हमने उस वीडियो में देखा था कि 5 मार्क आप अपने O.C में कैसे ला सकते हैं और हमने उसके लिए आपके लिए एक शानदार वर्कशीट बनाई है जिसमें हमने बोर्ड में आने वाले सारे IMPORTANT QUESTIONS को एक ही जगह पे आपके लिए पूरा का पूरा रेडी करके रखा है। ये पूरी की पूरी पीडीएफ आपको फ्री में अवेलेबल रहेगी और इस पीडीएफ के लिए आपको क्या करना है आपको पता है, और जिसको नहीं पता है वीडियो में मेरे साथ लास्ट तक बने रही है। अभी मैं आपको पूरे के पूरे टॉपिक समझाऊंगा, पढ़ाऊंगा और फिर इस सारे टॉपिक के पीडीएफ को मैं आपके साथ फ्री में शेयर करूंगा। बट थोड़ा सा प्यार आप भी बरसाते रहिए प्लीज, अपने दोस्तों को, अपने सारे फ्रेंड्स को, अपने कोलीग्स को हमारे वीडियो शेयर करिए। साथ ही में उन्हें बताइए कि हम कितना सारा कंटेंट डेवलप कर रहे हैं Gujarat Board के लिए। पूरे गुजरात में कोई इतनी मेहनत नहीं कर रहा होगा जितनी मेहनत फिलहाल हम कर रहे हैं, और हम थोड़ा सा आपसे प्यार चाहते हैं कि ये मेहनत करने का हमारा मोटिवेशन बना रहे। तो हमने लास्ट वाले वीडियो में टॉपिक छोड़ा था कम्युनिकेशन का, जिसको हम आगे यहाँ स्टार्ट करेंगे with a very important question जिसका नाम है Abraham Maslow's hierarchy of needs. ये क्वेश्चन 70% टाइम board एग्जाम में पूछा गया है, जहां पे आपको हर बार ये डायग्राम बनाना है और इस डायग्राम से आपको समझाना है कि एक आदमी की नीड्स क्या होती है, जिसमें सबसे पहली नीड होती है साइकोलॉजिकल नीड, जिसके अंदर एक आदमी चाहता है कि उसको एक ऐसा काम मिले जहां पे उसका मन शांत हो, मतलब उसको रोटी, कपड़ा, मकान, शेल्टर, बेसिक नेसेसिटीज अगर मिल जाती है तो उसे प्राइमरी नीड्स कहा जाता है। ये होने के बाद में आदमी जाता है अपने सेकंड नीड पे, जिसे कहा जाता है सेफ्टी नीड। भैया रोटी, कपड़ा, मकान मिल गया, अब हमें थोड़ी सी सुरक्षा चाहिए। अगर वो नीड मिल जाती है, फिर एक आदमी जाता है अपने तीसरी नीड पे, जो होती है सोशल नीड। जब एक आदमी पैसे कमा लेता है, दाल रोटी बराबर चल रही है, घर परिवार सुखी है, सेफ है, अब आदमी चाहता है कि मुझे समाज से थोड़ा रिकॉग्निशन मिले, मेरे लिए तालियां बजे, मेरी वाहवाही की जाए, तो उसे कहा जाता है सोशल नीड, जहां पे वो चाहता है कि सोसाइटी मेरी रिस्पेक्ट करे, वो चाहता है कि सोसाइटी मुझे एक्सेप्ट करे, वो चाहता है सोसाइटी मेरे लिए लव अफेक्शन 100% मेरे को बताए कि भैया सोसाइटी के लिए मैं कितना इंपॉर्टेंट हूँ। उसके बाद में आती है एस्टीम नीड्स। देखो मैं सच्ची सच्ची बताता हूँ, इसके ऊपर की 3 नीड्स होती है ना, बहुत सारे लोग पूरी कर लेते हैं। मतलब अगर मैं परसेंटेज वाइज बोलूँ तो प्राइमरी नीड्स हमारे देश में सब लोगों को मिलती है, दाल रोटी कपड़ा मकान सबको मिलता है। हाँ, किसी को अच्छा मिलता है, किसी को खराब मिलता है, बट मिलता जरूर है। हमारी कंट्री में कोई भी आदमी भूखे रहने के कारण मरा नहीं है, और ये बहुत अच्छी बात है ये हमारे देश के लिए कि हमारे यहाँ पे खाना आज सबके लिए अवेलेबल है। कितने सारे मंदिर, कितने सारे गुरुद्वारा होते हैं जहाँ पे जिंदगी भर के लिए उन लोगों ने लंगर लगा रखा है, फ्री लंगर है भैया, आओ खाओ मजे करो। तो कितने सारे लोगों के लिए वहां पे लाखों लोगों के लिए खाना बनाया जाता है। तो प्राइमरी नीड्स हर किसी की पूरी होती है। सेफ्टी नीड्स भी हमारी कंट्री में 95 से 90% लोगों की पूरी होती है।
उसके बाद में सोशल जो लव रिस्पेक्ट होता है वो भी हमारे देश में 70 परसेंट पिछहत्तर परसेंट लोगों तक मिलता है। उनको सोसाइटी एक्सेप्ट करती है, उनको सोसाइटी बहुत प्यार बहुत इज्जत देती है। यहाँ तक सब अवेलेबल है। बट इसके आगे की जो नीड्स होती है जिसे कहा जाता है एस्टीम नीड्स या स्टेटस नीड्स, ये नीड्स बेसिकली हमारी है ही नहीं। हम क्या करते हैं, हम बिना मतलब के कुछ ऐसे एक्सपेंसेस करते हैं जिससे हमें सोसाइटी में रिकॉग्निशन मिले, जिससे सोसाइटी में हमारी एक एस्टीम क्रिएट हो। जैसे कि लोग गोल्ड पहनते, सिल्वर पहनते, प्लेटिनम पहनते, बड़े-बड़े नेकलेसेस पहनते, क्यों पहनते? जिससे उनकी स्टेटस क्रिएट हो। तो ये नीड हमारे देश में बहुत कम लोगों की, कहो तो 20-25% लोगों की पूरी होती है। और इसके बाद वाली जो आखिरी नीड है जिसको बोलते हैं सेल्फ एक्चुअलाइजेशन नीड, ये नीड हमारी कंट्री में 0.01% लोग पूरा कर पाते हैं। सेल्फ एक्चुअलाइजेशन मतलब आप जिस फील्ड में हो उस फील्ड में आप बहुत रिकॉग्नाइज्ड हो, उस फील्ड के आप बेताज बादशाह हो, उस फील्ड के अंदर आपको सबसे अच्छा गिना जाता है। जैसे कि सिंगिंग में लता मंगेशकर को लोग याद करते हैं, क्रिकेट में सचिन तेंदुलकर, एम एस धोनी को लोग याद करते हैं। वैसे ही बहुत सारी जगहों पे आपको रिकॉग्निशन दिया जाता है, आपको माना जाता है, आपको उसमें सर्वोपरि माना जाता है, उसे कहा जाता है सेल्फ एक्चुअलाइजेशन नीड। ये नीड बहुत ही रेयर कैटेगरी वाले लोग पूरी कर पाते हैं, हर आदमी ये नीड पूरी कर पाता नहीं है। इसके बाद में आती है बात इंसेंटिव्स की। इंसेंटिव दुनिया में सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है। बच्चा लोग, मैं आपसे भी कितनी बार कहता हूं, जब भी पढ़ाई करने का मन नहीं करे ना, ये सोचेगा कि आप अभी तक क्यों पढ़ रहे थे। आपको पता चलेगा कि पढ़ाई आपके लिए इसलिए जरूरी है क्योंकि आपके पापा और मेरे पापा ने हमारे लिए लाखों करोड़ों की संपत्ति नहीं छोड़ी है। अगर हम चाहते हैं कि हम हमारे पेरेंट्स को एक छोटे लेवल से लेके एक बड़े लेवल तक लेके जाए, वन बी एच के से लेके फोर बी एच के तक लेके जाए, टू व्हीलर से लेके फोर व्हीलर तक लेके जाए, तो भैया हमारे पास एक ही तरीका है, वो है पढ़ाई। तो फिनांस एक आदमी की लाइफ का बहुत इंपॉर्टेंट मोटिवेशन होता है। पढ़ाई जब भी करने का मन ना हो, ये याद रखिएगा कि अगर आज आपने पढ़ाई नहीं की तो कल क्या होगा। कल ये होगा कि जब कभी भी कहीं शॉपिंग करने जाओगे पहले प्राइस टैग देखना पड़ेगा। कल ये होगा कि जब आपके माँ-बाप ने आपसे पैसे मांगे आपके पास नहीं होंगे और बहुत शर्म आएगी कि जब हमने बचपन में माँ-बाप से मांगे थे उन्होंने हमको दिल खोल के दिया जितना उनकी कैपेसिटी थी। आज जब उनकी बारी आई हमारे पास पैसे नहीं है, तब ये फील होगा कि आज हमारा कोई चाहने वाला हॉस्पिटल में एडमिट है, हम दिल से चाहते कि हम उसकी मदद करें, बट जेब हमारा साथ नहीं दे रही है। इसलिए बता रहा हूं, जब पढ़ने का मन ना करे समझ लेना कि पढ़ाई के बिना कमाई नहीं है और कमाई के बिना दुनिया में कुछ नहीं है। पैसा लाइफ में बहुत इंपॉर्टेंट है। जो लोग ये बात कहते हैं ना कि पैसा हर चीज का सुख नहीं देता, वो झूठे हैं यार, झूठे हैं, गलत बात है। पैसे के बिना लाइफ में कुछ नहीं है। अब आप मुझे ये मत कहिएगा कि मैं संत साधु बन जाऊंगा, सर वो दुनिया में बहुत कष्टदायक काम है, हर किसी के बस का नहीं है। और आप लोग समझ के चलो कि आप लोगों की तो बिल्कुल बस का नहीं है। एक दिन भूखे पेट सोने की बारी आएगी ना, उस दिन पता चलेगा कि संत साधु महात्मा बनना कितना डिफिकल्ट है।
तो वो जर्नी तो बहुत मुश्किल है, ये वाली जर्नी आसान है भैया, पढ़ाई कर लो, ये जर्नी आसान है। और जब कभी भी मोटिवेशन चाहिए, ये देखना कि दुनिया में जिन लोगों ने पढ़ाई की वो लोगों ने क्या-क्या मुकाम हासिल किए हैं। हम वन बी एच के में रहते थे, हमने पढ़ाई करके अपने माँ बाप को फोर बी एच के में लेके गए। उनकी आंखों की खुशी अगर देखी जाए तो लगता है भैया इतने सालों की मेहनत सफल हो गई है। सो इसलिए हर आदमी के लिए फिनांस बहुत इंपॉर्टेंट इंसेंटिव होता है, चाहे वो बच्चा हो, चाहे वो बूढ़ा हो, चाहे वो एम्प्लॉय हो, चाहे वो मजदूर हो, हर किसी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट इंसेंटिव होता है। इसलिए फाइनेंशियल इंसेंटिव्स बहुत अच्छे माने जाते हैं। इसके बहुत तरीके होते हैं। आप किसी को प्रॉफिट में हिस्सा दो, आप किसी को भागीदार बना लो, पार्टनर बना लो, उसको प्रमोशन दे दो, उसको बोनस दे दो, उसको चाहो तो कमीशन दे दो, कुछ बड़े बड़े गिफ्ट या प्राइजेस दो, उसके सजेशन एडवाइजर्स को मानो और उन सजेशन एडवाइजर्स के लिए उसको कुछ रिएम्बर्समेंट दो। ये सारे फाइनेंशियल इंसेंटिव्स के बहुत अच्छे तरीके होते हैं। कभी कभार नॉन फाइनेंशियल इंसेंटिव भी बहुत काम आता है। अगर आपको लग रहा है कि आप पैसे नहीं दे सकते हो तो भैया कुछ मत करो, पंद्रह पचास लोगों के बीच में उनके लिए तालियां बजवा दो, एक शॉल उड़ा दो, उनकी वाहवाही कर दो, बस उतना भी कभी कभार बहुत हो जाता है। कितनी बार हम फाइनेंशियल इंसेंटिव नहीं दे पाते। मेरे साथ ऐसा बहुत बार होता है, मेरे बच्चे बेचारे सब छोटे होते हैं, राइट, दसवीं बारहवीं वाले बच्चे अभी तक पैसे कमाते नहीं हैं। अब उन्हें अगर बताना है कि सर आप अच्छे हो, तो वो क्या करता है, वो हमारे लिए कोई बड़े बड़े गिफ्ट नहीं ला सकता और हम चाहते भी नहीं कि बच्चे हमारे बर्थडे पे कुछ गिफ्ट लाए। बट बच्चे क्या करते हैं, एक छोटी सी लेटर लिख देते हैं, एक चिट्ठी लिख देते हैं कि हमारा उनकी जिंदगी में क्या योगदान रहा है और हमारी प्रेरणा से उन्होंने जिंदगी में कुछ हासिल किया है। जब ऐसी कोई चिट्ठी, ऐसा कोई नोट, ऐसा कोई मैसेज मिलता है ना, जेन्युइनली बताता हूँ, इतना गजब इंसेंटिव होता है कि पूछो मत। मैं कितनी बार यूट्यूब पे पढ़ाते पढ़ाते भी हिम्मत हार जाता हूँ, छोड़ना यार इतनी मेहनत लग रही है, इससे अच्छा यार जो चल रहा है उसको चलाते हैं। बट फिर एक अचानक से मैसेज आता है, सर क्या पढ़ाते हो आप, मजा आ गई सर, प्लीज पढ़ाते रहिए सर, प्लीज वीडियो लाइए। ऐसे मैसेजेस देख के लगता है हाँ यार मेहनत करनी पड़ेगी, कहीं ना कहीं किसी कोने में किसी बच्चे को मेरे से फायदा हो रहा है, चलो लगते हैं, चलो देखते हैं। और साथ ही में ये तो मोटिवेशन होता ही है, साथ ही में एक फाइनेंशियल इंसेंटिव भी इंपॉर्टेंट होता है कि चलिए किसी दिन हमको भी अच्छा प्यार मिलेगा, हमारे सब्सक्राइबर्स भी बढ़ेंगे, हम भी देखो EDUCATION वाले बेचारे लाखों तक पहुंचते बहुत मुश्किल से है, बट चलो मेहनत जारी रखते हैं, किसी दिन पहुंचेंगे तो शायद एक अच्छी कमाई भी मिलेगी। बट फाइनेंशियल इंसेंटिव से जब पेट नहीं भर पाता है तो ये नॉन फाइनेंशियल इंसेंटिव आपको मोटिवेट करती है और काम करने के लिए। सो ये हो गई सब बातें इंसेंटिव्स की। इसके बाद में कम्युनिकेशन। कम्युनिकेशन क्या होता है? एक तरह से बात करना कम्युनिकेशन होता है। तो इसके कैरेक्टरिस्टिक्स, कम्युनिकेशन एक स्पेसिफिक गोल के लिए होना चाहिए। कम्युनिकेशन में आपके वर्ड्स और लैंग्वेजेस बहुत क्लियर होने चाहिए। कम्युनिकेशन एक टू वे प्रोसेस है, दो तरफा प्रोसेस है। एक अकेला आदमी दीवारों से बातें नहीं कर सकता भैया, सामने बात करने वाला दूसरा बंदा चाहिए। कंटिन्यूअस प्रोसेस है। कम्युनिकेशन में बहुत सारे इक्विपमेंट्स लगते हैं, फेस टू फेस भी होता है, बट बहुत तरीके भी होते हैं, बहुत इक्विपमेंट्स भी होते हैं कम्युनिकेट करने के लिए। आपको पता है भैया, मोबाइल, इंटरनेट, कंप्यूटर्स, फिर फैक्स मशीन्स, फिर there are many other equipments, भगवान जाने और कितने सारे और बनेंगे आगे जाके। फिर वैसे ही कम्युनिकेशन एक बेसिक मोटिवेटिंग एक्टिविटी होती है। कम्युनिकेशन आपका एडमिनिस्ट्रेशन Easy करता है। कम्युनिकेशन ह्यूमन प्रोसेस होता है, क्योंकि आप जिससे बात कर रहे हैं वो भी इंसान होता है बहुत बार, तो कभी कभार मशीन्स भी होती है बट मैक्सिमम टाइम इंसान होते हैं, तो इसलिए कम्युनिकेशन हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो गया है। बट इसमें बहुत सारे बैरियर्स है। ये सबसे इंपॉर्टेंट आंसर है, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट आंसर है। ये आंसर्स को किसी भी हालत में मिस मत करना, ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट आंसर रहने वाला है। तो अच्छे से याद कीजिएगा, बैरियर्स ऑफ कम्युनिकेशन एग्जाम में बहुत बार पूछा गया है। बैरियर्स का मतलब होता है ऑब्स्टेकल्स, ऑब्स्टेकल्स का मतलब होता है रुकावट। क्या क्या ऑब्स्टेकल्स हमारे, क्या क्या चीजें हमारे आड़े आ रखी है कम्युनिकेट करने के लिए। तो सबसे पहले प्रॉपर प्लानिंग ना हो तो कम्युनिकेशन फॉल्टी हो सकता है। हमारा मैसेज बराबर नहीं गया और ट्रांसमिशन परफेक्ट ना हो तो कम्युनिकेशन गड़बड़ी कर सकता है। मैसेज क्लियर ना हो, हम सेंटेंस बराबर फॉर्म नहीं करते, सही तरीके से इंफॉर्मेशन पहुंचा नहीं रहे हैं तो कम्युनिकेशन में लफड़ा हो सकता है। हमने अजम्पशंस कुछ ले लिए या हमने समय कम दिया या हमने सामने वाले को कम्युनिकेशन से ओवरबर्डन कर दिया, इतनी सारी बातें एक साथ में कह दी कि उसको समझ में नहीं आई, उसको याद ही नहीं कौन सी करना है कौन सी नहीं करना है। कभी कभार सामने वाले हमारा मैसेज इग्नोर कर देता है या हमने सही तरीके से मैसेज नहीं पहुंचाया। जैसे मेरे साथ बहुत बार होता है, मैं ईमेल बहुत कम यूज करता हूँ, मुझे कितनी बार काम के ईमेल आते हैं मैं देख ही नहीं पाता हूँ। फिर वो मुझे कहता है सर मैंने आपको ईमेल किया था एक हफ्ते पहले, आपने रिवर्ट नहीं किया। अरे यार भैया ईमेल तो देखता ही नहीं हूँ, ईमेल स्पैम से भरा रहता है, क्या ईमेल देखे, देखने का ही मन नहीं होता, तू यार व्हाट्सएप कर दिया कर या एक टेक्स्ट मैसेज कर दिया कर। So this is the reason कि ये सारे कम्युनिकेशन के माध्यम बहुत इंपॉर्टेंट माने जाते हैं और इसके कारण इनके ये कुछ पर्टिकुलर लिमिटेशंस को हमें अवॉइड करना पड़ेगा। कभी कभार फियर के कारण एक आदमी प्रॉपर कम्युनिकेट नहीं कर पाता। हम कितनी बार अपने माँ बाप से झूठ बोल देते हैं, सच नहीं बोल पाते हैं, जबकि कहीं कोने में इच्छा है सच बोलते हैं बट डर लगता है, नहीं यार सच बोलेंगे तो डांट पड़ेगी, छोड़ना झूठ बोल देते हैं। तो ये फियर के कारण भी एक आदमी मिसकम्युनिकेट करता है। So these are some important topic. और आखिरी चैप्टर आएगा 5 मार्क के अंदर, जिसका नाम है chapter number 11, consumers protection, rights of consumers. इसमें सबसे इंपॉर्टेंट, सबसे पहला यही क्वेश्चन है कंज्यूमर्स राइट्स या राइट ऑफ कंज्यूमर, जिसमें ये कुछ स्पेसिफिक 6 राइट्स हमें दिए गए हैं। Right of safety, right of information, right of choice, right of representation, right of redressal, right of consumer education. बहुत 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 इंपॉर्टेंट है, इसको बिल्कुल भी हल्के में लीजिएगा मत, ये आपके एग्जाम में 100% आने वाला है। हर आदमी के पास राइट होता है कि उसको रिड्रेसल किया जाए, हर आदमी के पास राइट होता है उसको एडुकेट किया जाए। इसलिए सरकार की बहुत सारी योजना होती है। कितनी बार हम टीवी में ऐड देखते हैं ना कि भाई वो जनहित में जारी, जनहित में जारी, आरबीआई द्वारा जनहित में जारी, एसबीआई द्वारा जनहित में जारी, या फलाना फलाना प्रोग्राम द्वारा जनहित में जारी। तो दिए जनहित में जारी और कुछ नहीं, एक अटेम्प्ट होता है कंज्यूमर EDUCATION का, राइट। उसी तरह से आ, हमें एडुकेट करना पड़ता है यूनाइटेड नेशंस के हिसाब से कि एक आदमी की बेसिक नीड्स और हाइजीनिक एनवायरनमेंट उसको मिलना ही चाहिए। तो ये कुछ चीजें हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट होती है, हमारे लिए कंज्यूमर नाइट, ये कंज्यूमर राइट्स होते हैं हमारे।
वैसे ही जिस तरह से आपके पास राइट्स, आपके पास कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटीज भी है, आपकी जिम्मेदारी भी है, ये जिम्मेदारी को भी आपको ध्यान रखना पड़ेगा। सबसे पहली जिम्मेदारी अपने राइट का अच्छे से यूज करो। दूसरी जिम्मेदारी है कोई भी गलत एडवर्टाइजमेंट के चक्कर में मत पड़ो, बनिए रातों रात करोड़पति, या बाल उगाइए, या ये करने से बॉडी बन जाएगी, ये पाउडर लेने से मसल बन जाएंगे, ये सब काम आपको नहीं आने चाहिए, ये सबसे आपको बच के रहना पड़ेगा, ये आपकी जिम्मेदारी है। नेक्स्ट, आपको ये भी ध्यान रखना है कि जब भी कोई सामान खरीदो आपको क्या-क्या ध्यान रखना चाहिए वो देखो। जैसे कि आज की तारीख में हम देखते हैं कि भैया इसमें क्या इंग्रेडिएंट्स है, हम देखते हैं इसकी एमआरपी क्या है, इसकी एक्सपायरी डेट हो गई है कि नहीं हो गई है, ये सब केयर आपको रखना पड़ेगा। साथ ही में सामने वाले से बिल मांगिए, ये आपकी जिम्मेदारी है। सामने वाले से हाई क्वालिटी प्रोडक्ट मांगिए, उसको बोलिए खराब निकलेगा वापस देके जाऊंगा, मैं खराब क्वालिटी का प्रोडक्ट परचेस करने वाला नहीं हूं। और साथ ही में अपनी कंप्लेंट्स को रजिस्टर कराइए, लेट गो मत करिए, हाँ ठीक है कोई बात नहीं, जान देना पचास रुपए का ही तो था, नहीं, that is not right, you have to give a complain जब कभी भी आपके साथ कुछ गलत हो रहा है। और कंप्लेन के बाद में उसको स्प्रेड भी करिए, लोगों को बताइए कि भैया जब मेरे साथ गलत हुआ था मैंने कंप्लेन की थी, मेरे को सोल्यूशन मिला था, आप भी करिए, it's a good thing to do, right. Next one, environment protection पे ध्यान दीजिए, ये आपका काम है, आपके आसपास के एनवायरमेंट को प्रोटेक्ट करना। एंड लास्ट, अनएथिकल एक्टिविटी से दूर रहिए। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट आंसर है। इसके सिवाय कुछ थोड़े बहुत इंपॉर्टेंट आंसर्स है जिसको मैंने आपके लिए इस पीडीएफ में लिखा है और आपको ये पीडीएफ में फ्री में अवेल कराऊंगा। साथ ही में आपको पता है कि हमारे दो नोट्स आज की तारीख में बहुत हिट चल रहे हैं, हमने धमाका मचा रखा है इन नोट्स को लेके, और ये नोट्स आप लोगों में से कितने बच्चों तक पहुंच गए हैं, बहुत सारे बच्चों ने हमसे नोट्स खरीद लिए हैं, कितनों के खरीदने बाकी है। अगर आपको लग रहा है आपको नोट्स की जरूरत है तो इनकी हार्ड कॉपी आप तक मिल जाएगी। मैं माफी चाहूंगा बट मैं इनकी पीडीएफ आपको नहीं दे सकता हूं, मैं प्रोवाइड नहीं करवा सकता हूं, मेरी बहुत टीम लगती है इन नोट्स को बनाने में, वो पीडीएफ को हम मार्केट में ऐसे ही नहीं पहुंचा सकते, लोग बहुत इजीली कॉपी करके यार अपना नाम छाप के लगा देते हैं, हम नहीं दे सकते, हम आपको सिर्फ हार्ड कॉपी देते हैं। हमारी एक एक नोट की नोट्स की बुक 250 से 300 पेजेस की होती है, जिसमें सारे समरीज आते हैं, क्वेश्चन आंसर्स आते हैं, और इन 250-300 पेजेस की बुक को आपके घर तक डिलीवर कराने का हम सिर्फ टू नाइनटी नाइन रुपीज लेते हैं। तो इसलिए इससे सस्ता तो भैया हमारे बस का नहीं है। फिर भी हम आपके लिए सारे के सारे नोट्स यूट्यूब पे भी रखते हैं। अगर आपको लग रहा है आप अफोर्ड नहीं कर सकते, कोई बात नहीं, आप यूट्यूब पे बैठ के आराम से पढ़िए, यूट्यूब फ्री है, बिंदास पढ़ो, क्या टेंशन है। तो ये नोट्स अगर आपको चाहिए तो आप इस पर्टिकुलर स्कैन को स्कैन करके SHAPERS EDUCATION को इंस्टाग्राम पे फॉलो करके या Mohit Sir को इंस्टाग्राम पे फॉलो करके रिक्वेस्ट करके नोट्स अपने घर तक मंगवा सकते हैं। साथ ही में प्यार बरसाते रहिएगा। नीचे दिए गए वीडियो लिंक के ऊपर आपको एक डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दी होगी, उस गूगल ड्राइव के अंदर मैं आपके लिए पीडीएफ छोड़ दूंगा, आप ये पीडीएफ आराम से डाउनलोड कीजिए, अपने दोस्तों तक पहुंचाइए, सब लोगों की मदद करिए, बिल्कुल सेल्फिश मत बनिए भैया, मदद करना अच्छी बात है। चलिए मिलेंगे अगले वीडियो में, जहां पे मैं आपके लिए लेके आऊंगा थ्री मार्क के कुछ IMPORTANT QUESTIONS। तब तक के लिए बाय बाय, जय श्री राम।